सभी को प्यार भरा नमस्कार। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। एक मिक्सिंग बाउल में एक टी चम्मच हमने इंस्टेंट dry yeast जो मार्केट में मिलता है उसको डाल दिया है। अभी इसमें तीन चौथाई कप गुनगुना सा पानी डालना है। बिल्कुल गुनगुना होना चाहिए, बहुत गर्म नहीं होना चाहिए। और एक और आधा टी चम्मच हमने इसमें चीनी डाल दिया है और एक टी चम्मच हम इसमें नमक डाल देते हैं। इसको अच्छे से मिला लेना है। हमने वीडियो काट दिया है, आप बहुत ही अच्छे से मिला लीजिएगा। चीनी जब तक पिघल जाए तब तक मिला लीजिएगा। अभी हम इसमें एक और आधा टेबल स्पून तेल डाल रहे हैं। टेबल स्पून याद रखिएगा। अभी इसको मिला लेंगे। फिर हम इसमें आ, हरी मिर्ची का पेस्ट डाल रहे हैं, दो टी चम्मच। और ये जो सुवा सब्ज़ी मिलता है, dill लीफ जिसको कहते हैं, उसको हमने बारीक से काट के डाला है। आप चाहे तो धनिया पत्ती भी काट के डाल सकते हैं। मसाला बन या मसाला bread बना रहे हैं हम। अभी इसमें एक चौथाई टी चम्मच हल्दी का पाउडर डाल रहे हैं। अगर आप प्लेन bread या प्लेन बन बना रहे हैं तो ये सुवा सब्ज़ी, हरी मिर्ची का पेस्ट और हल्दी पाउडर स्किप कर दीजिएगा। अभी हम दो और एक चौथाई कप maida डाल रहे हैं इसमें और इसको अच्छे से मिला लेंगे। अभी हाथ से हम हल्के हाथ से ही इसको बस मिला लेना है, अभी गूंदना नहीं है। इकट्ठे करके अभी इसको ढक के हम पंद्रह मिनट तक रेस्ट करने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद ये ऐसा दिखेगा आटा। अभी हम किचन काउंटर को थोड़ा सा सूखा maida डाल के स्प्रिंकल करेंगे ताकि ये जो आटा हम गूंदेंगे वो चिपके नहीं किचन काउंटर पे। तो अभी हम इस आटे को ट्रांसफ़र करते हैं और इसको गूंदना शुरू करते हैं। देखिए जो हम वीडियो में जैसे दिखा रहे हैं उसी मोशन में आपको इसे पाँच मिनट तक गूंदना है। अगर आपके पास हैंड मिक्सर है तो काम बहुत आसान हो जाता है, आप उसी में गूंद सकते हैं। लेकिन हाथों से बनाना है, अगर आपके पास हैंड मिक्सर नहीं है तो मेहनत का काम है। आप खाना बनाते बनाते पूरा दिन लग जाएगा, लेकिन लाइक चार घंटे तो लग ही जाते हैं इसको बनाने में। तो इस तरह से गूंद लीजिएगा पाँच मिनट तक। फिर बाद में सात मिनट तक इस तरह से पटक के रोल करना है। जैसे हम वीडियो में दिखा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही करना है सात मिनट तक। तब जाके ये आटा जो है परफेक्ट बनता है। अभी हम इस आटे को अच्छे से टक करके उसी बाउल में रख के ढककर इसको रेस्ट करने देंगे एक घंटे के लिए, या फिर तब तक जब कि ये आटा जो है फूल के डबल साइज़ का बन जाए। तो देखिए एक घंटे के बाद इतना अच्छा सा फूल के आया है ये।
अभी हम इसका सारा हवा जो है उसको निकाल देते हैं। जी हाँ, इसको पंचिंग कहते हैं इंग्लिश में। तो इसको अभी हम काउंटर पे थोड़ा सा सूखा आटा डाल के निकाल देंगे और हल्के हाथ से ही इसको बस इसका हवा निकल जाए तब तक इसको मिक्स करना है इस तरह से। और फिर बाद में इसका हम आठ हिस्सों में काट रहे हैं। आप चाहे तो एक ही हिस्से का एक लोफ बना सकते हैं या फिर जितना bread बनाना है आपको उस तरह उस हिसाब से आप काट दीजिएगा लोइयों को। हम इसमें आठ हिस्से बना रहे हैं और एक एक हिस्सा लेके इस तरह से अच्छे से टक कर दीजिएगा और फिर आ, सील करके इसको गोलाकार बना दीजिएगा। सारे आटे के हिस्सों को इसी तरह से गोलाकार बना के रख दीजिएगा। अब हम जिस बाउल में इस आटे को गूंदे थे उस बाउल को इसके ऊपर इस तरह से ढक के पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। जिस टिन में हमें इसको बेक करना है उस टिन पे थोड़ा सा तेल डाल के अच्छे से ग्रीस कर लेंगे इसको। अभी पंद्रह मिनट के बाद यह आटा थोड़ा सा फूल चुका है। अभी इसको फिर से हमें किचन काउंटर को डस्ट करना है सूखे आटे से और जिस तरह से हम वीडियो में बता रहे हैं उसी तरह से इसको, ये लोहियाँ जो है उनको बेल लेना है। इस तरह से बेल के इसी तरह से आपको इसे फोल्ड करना है और रोल करना है और किनारों को जो है अच्छे से चिपका दीजिएगा। देखिए इस तरह से अच्छे से चिपका दीजिएगा। अभी सारे आटों के जो गोले बना के रखा है उन सभी के साथ ऐसा ही करना है और इसको टिन में रख देना है। देखिए अभी तो टिन में इतना छोटा छोटा दिख रहा है। अभी इसको ढक के हम एक और घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए दे देंगे। तो एक घंटे के बाद देखेंगे उसको। तब तक दस मिनट जब रहेगा एक घंटे के लिए तभी हम इस पैन को गर्म करने रखेंगे। आधा इंच तक नमक डाल दिया है, उसको ढक के मध्यम आंच पे गर्म होने देंगे। जो लिड पे अगर होल है तो उस पर छोटा सा पेपर रोल करके उसको सील कर दीजिएगा। देखिए अभी ये फूल चुके हैं, अच्छे से रेडी हैं अभी बेक होने के लिए। तो अभी हम वो जो प्री हीटेड कढ़ाई है उसमें इसको रख रख देंगे और इसको ढक देंगे और इसको जो है ट्वेंटी ट्वेंटी टू मिनट्स तक लो फ्लेम पे बेक करना है और फिर बाद में दो मिनट तक मध्यम आंच पे इसको बेक करना है। देखिए क्या बढ़िया कलर आया है ऊपर से। जो लास्ट दो मिनट बेक करेंगे तभी ये कलर आ जाता है। तो इसको सावधानी से निकाल दीजिएगा।
अब इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। उससे पहले हम इसके ऊपर, अगर आप वीगन हैं तो आप इस पर ऑलिव ऑयल ब्रश कर सकते हैं, या अगर आप वीगन नहीं हैं तो घी या फिर मक्खन को भी लगा सकते हैं। इस तरह से लगाने से जो है ऊपर का परत जो है वो सॉफ्ट रहेगा और मॉइस्ट रहेगा और फिर अच्छा सा ग्लेज भी आएगा, शाइनिंग टेक्सचर आएगा उसके ऊपर। अभी हम इसको टिन में से निकाल देते हैं और रूम टेम्परेचर तक इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के बाद ऐसा दिखेगा। देखिए टेक्सचर कितना बढ़िया है, बहुत ही अच्छा सा, जैसे बेकरी में मिलता है ना स्ट्रेची वाला bread, वैसा ही है। कॉटन सॉफ्ट है। देखिए एक एक लेयर भी आप इस तरह से निकाल सकते हैं, उतना बढ़िया बनता है इसका टेक्सचर। एक बार घर में बनाएंगे ना तो बाहर से bread लाना भूल जाएंगे आप। <laughs> तो इतना बढ़िया बनता है ये, तो ट्राई कीजिएगा। अगर आप ये मसालेदार नहीं चाहिए तो प्लेन भी बना सकते हैं। देखिए क्या बढ़िया है। तो अभी हम इस पर कोई भी स्प्रेड लगा के खा सकते हैं या ऐसे ही भी खा सकते हैं चाय के साथ, बहुत ही बढ़िया रहता है। तो बेक कीजिएगा और एंजॉय कीजिएगा इस bread को। फिर मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ, उसके तब तक नमस्कार।